कक्षा आठवीं बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए साथियों इंग्लिश का जो पेपर है वो यहाँ पे आ चुका है और इस पेपर में हम पूरा पेपर है वो सॉल्यूशन करके आपको बताने वाले हैं कि इस बार आपका इंग्लिश का पेपर है वो कैसा आएगा। तो चलिए साथियों अपन स्टार्ट करते हैं और पूरा पेपर यहाँ पे देख लेते हैं कि इंग्लिश में किस प्रकार का पेपर है वो आपको देखने को मिलेगा। पूरा पेपर है दोस्तों एन के द्वारा जारी किया गया पेपर ही है, तो आपको इन पेपरों को अच्छे से तैयार जरूर करना है। तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए पार्ट फर्स्ट आपको दिया गया है जिसमें आपको मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन दिए गए हैं एक से लेकर सात तक, इनको आपको हल करना है। यहाँ पे हम देखेंगे पहला क्वेश्चन आपको पूछा जा रहा है you will take dash dash picture of us. यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ए एन दी का प्रयोग किया जाना है। कुल मिला के आर्टिकल का प्रयोग आपको यहाँ पे पूछा गया है। अब हमें क्या करना है कि जो यहाँ पे जो वर्ड दिए गए हैं उनके हिसाब से हम यहाँ पे बढ़ते हैं। अगर दोस्तों आपको आपने पढ़ा है कि आपके व्यंजन और जो स्वर होते हैं उसके हिसाब से अपन यहाँ पे बढ़ते हैं। अगर यहाँ पे कोई स्वर होता है तो अपन ए का एन का प्रयोग करते हैं, व्यंजन होता है तो ए का प्रयोग करते हैं, और कोई स्पेशल आर्टिकल होता है तो उसके लिए द का प्रयोग करते हैं। तो फिलहाल इस वाले में हमारा भरना है हमें a. You will take a picture of us, क्या तुम हमारी एक पिक्चर ले सकते हो। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे है the earth is round and it has more sea area dash dash land. तो यहाँ पे दोस्तों ये कह रहा है कि द अर्थ इज़ राउंड, पृथ्वी है वो गोल है, and it has more sea area. लेकिन दोस्तों जो सी एरिया है मतलब जो समुद्र का एरिया है वो क्या है, लैंड से ज़्यादा है। तो यहाँ पे देन आ जाएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कंपेयर कर रहा है, मतलब कुल मिला के ये कंपेरेटिव डिग्री में कन्वर्ट हो गया है ये सेंटेंस, यानी कि डिग्री से रिलेटेड भी आपको पूछा जाएगा तो उस पर भी आपको थोड़ा सा फोकस करना है। इसके अलावा साथियों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। पेपर की पीडीएफ फाइल है वो आपको आ, हमारे WhatsApp या फिर ऐप से मिल जाएगी, तो आप उनको ज़रूर डाउनलोड कर लेना, देख लेना। यहाँ पे है अगला, the train will leave in another half an hour, I dash reach the station in time to catch the train. यानी कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि आ, अगले आधे घंटे में ट्रेन है वो निकलने वाली थी, निकल ठीक है निकलने वाली है, विल लीव मतलब निकलेगी। I dash reach the station in time to catch the train, अगर मैं टाइम से पहुंचूंगा तो मैं उसको पकड़ लूँगा, कुल मिला के ये कह रहा है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा मेरा आ जाएगा कट सॉरी आउट टू, ठीक है। नेक्स्ट देखा अगला है which of these is not related to a computer, यानी कि जो कंप्यूटर से रिलेटेड नहीं है वो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा बैडमिंटन। बैडमिंटन मेरा क्या हो गया, एक प्रकार का खेल हो गया, जबकि माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर ये सब क्या है, एक किसके भाग है भाई, कंप्यूटर के भाग है। नेक्स्ट देखिए which of the underline letter has a different sound. अब डिफरेंट साउंड वाला क्वेश्चन तो आपका हंड्रेड परसेंट हर बार आ ही रहा है। अब देखिए आपको इसको पहचानना कैसे है कि अलग साउंड निकल रहा है, तो आपको सिंपली क्या करना होगा, जो भी आपके सामने दिए गए वर्ड हैं उनको आपको हिंदी में लिखना है। देखिए यहाँ पे पहला क्या लिख रहा है, पुट, तो मैंने ही लिखा पुट। यहाँ पे क्या लिख रहा है, कट, तो मैंने लिखा कट। यहाँ पे लिख रहा है बट, तो मैंने लिखा ये बट। यहाँ पे शर्ट लिख रहा है तो लिखा मैंने शर्ट। अब देखिए यहाँ पे कट, बट, शर्ट, इस सब में ए की ध्वनि निकल रही है, जबकि पुट में ऊ की ध्वनि निकल रही है, पुट, ठीक है। तो ये सबसे अलग हो गया ना। बस ऐसे ही आपको हिंदी में लिख के करना है, आराम से आपका सही हो जाएगा। The meaning of the word present, ठीक है। तो यहाँ पे प्रेजेंट जो मीनिंग है वो एक प्रकार से उपहार का अर्थ दे रहा है यहाँ पे। किसका? उपहार। अब उपहार को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं भाई? गिफ्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गिफ्ट बोलते हैं। तो यहाँ पे गिफ्ट वाला मेरा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, I remove the roll top dash and pull out the drawer. अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि I remove the roll top, मैंने उसको क्या कर दिया, रिमूव कर दिया है रोल टॉप को, and pulled out the drawer, मैंने कम्प्लीटली उसको क्या कर दिया है, बंद कर दिया है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, कम्प्लीटली आएगा, पूर्ण रूप से। इसका अर्थ क्या हो गया, पूर्ण रूप से मैंने उसको क्या कर दिया है, बंद कर दिया है। चलिए आगे देखता हूँ। सेकंड देखिए यहाँ पे आपको क्या दे रहा है, आ, कुछ खाली स्थान आपको दिए गए हैं, एक स्टेटमेंट है कुल मिला के उसको पढ़ना है, और यहाँ पे कुछ वर्ड आपको दिए गए हैं ऊपर, इन्हीं में से चूज करते हुए यहाँ पे आपको लिखना होगा। जैसे कि पहला है, it was Meena first train dash dash she was excited to see the train on the. तो यहाँ पे क्या है कि उसकी पहली जर्नी है कुल मिला के यहाँ पे ट्रेन की। तो यहाँ पे आप क्या भर देंगे, जर्नी भर देंगे, G O U R E N Y, ठीक है, ये वाला वर्ड भर देंगे आप इसमें। नेक्स्ट देखिए ना, जो नया है अगला, dash dash the train made a lot of dash dash it as it come to stop the station. तो सेकंड वाले में आप क्या भरेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे आपको भरना होगा <clears throat> नाइन में प्लेटफॉर्म, यानी कि जो ट्रेन है वो प्लेटफॉर्म पे आ चुकी है। तो यहाँ पे जो प्लेटफॉर्म वाला है वो आप यहाँ पे भरेंगे। इसके बाद वो क्या कर रही है, काफ़ी नॉइज़ कर रही है, तो ये नॉइज़ भर देंगे। और लास्ट में क्या कह रहा है कि Meena held her father hand, तो मीना अपने पिताजी का हैंड है वो पकड़ लेती है। They walk to train together, और साथ साथ ट्रेन में चले जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे है write the plural word of the following word, यानी कि प्लूरल तो आप सभी जानते हैं कि बहुवचन है वो आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। अब बहुवचन देखिए यहाँ पे नाइफ दिया गया है, तो नाइफ का बहुवचन क्या बन जाएगा, इसमें दोस्तों आपको आई वी एस जोड़ना है, ठीक, आई ई एस सब जोड़ना होगा। चाइल्ड दिया गया है, चाइल्ड जो है वो आपका सिंगुलर है, तो इसका क्या हो जाएगा, आपका चिल्ड्रन हो जाएगा, चिल्ड चाइल्ड रन, ठीक है, चिल्ड्रन आपको बनाना है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे write the missing letter and the following word. अब यहाँ पे कुछ वर्ड दिए गए हैं जो कि मिसिंग है, इनको आपको कंप्लीट करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको दिया गया है माउंटेन का, यानी M O U N T A I N, तो ये माउंटेन की मीनिंग बन गई। तो ये आपको यहाँ पे भरना था। तो यहाँ पे एक तो मिसिंग हो गया यू वाला और एक हो गया आई वाला, तो ये आपको यहाँ पे भरना है। देखते कि यहाँ के अगला जो दिया गया आपको आफ्टरनून का है, A F T E R N O double N, इस प्रकार से आफ्टरनून बनेगा। अब यहाँ पे देखिए A F T E, E छोड़ दिया गया है और आप आर दे दिया गया, एन एक ओ दे दिया गया, एक और नहीं दिया गया। तो इस प्रकार से ये जब हम पूरा करेंगे तो मेरी मीनिंग मिलेंगी आफ्टरनून की। नेक्स्ट देखिए, do not use mobile phone.
ड्राइविंग व्हीकल, यानी कि हमें जब आ, किसी भी ड्राइविंग कर रहे हैं, बाइक चला रहे हैं, कार चला रहे हैं, तो हमें मोबाइल का उपयोग नहीं करना चाहिए। इसलिए हमें यहाँ पे क्या पढ़ना पड़ेगा, वाइल। वाइल का मतलब हो गया जबकि, यानी कि जब हम ये कर रहे होते हैं तो हमें ये नहीं करना चाहिए। इसके बाद देखिए arrange the word in proper order to make meaningful sentence. आपको मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है, अरेंज करना है इनको। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो आपको बढ़ना होगा यहाँ पे दे, फिर आपकी आ जाएगी वर्ब जो कि है वियर, फिर यहाँ पे आ जाएगी मास्क, ठीक है, और मास्क, और फिर आ जाएगा मेरा डेली, ठीक है। इस प्रकार से आपको इसको अरेंज करना है। फर्स्ट ये आ जाएगा, सेकंड पे ये आ जाएगा, थर्ड पे ये आ जाएगा और फोर्थ पे ये आ जाएगा। इस प्रकार से आपको रीअरेंज करना है। अगला जो दिया गया आपको देखिए jumped the Himanshu river into, तो इसमें भी आपको क्या भरना पड़ेगा, सबसे पहले आपने भरेंगे यहाँ पे हिमांशु, ठीक है, हिमांशु आपने भरा तो हिमांशु जम्प्ड, फिर यहाँ पे आप भरेंगे जम्प्ड, ठीक है, जम्प्ड इनटू द रिवर, ठीक है। इस प्रकार से आप इसको भरेंगे, सही करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए fill in the blank with the help of word given the brackets. अब यहाँ पे कुछ आपको ये वर्ड दिए गए, इन्हीं की सहायता से आपको इसमें भरना होगा। तो यहाँ पे देखिए always dash is seat belt while driving. जब भी हम ड्राइविंग करते हैं तो हमें हमेशा सीट बेल्ट है वो बांधनी चाहिए। तो वेयर मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा, वेयर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए do not dash the speed limit in crowded area while driving, मतलब जहाँ पे भीड़ भाड़ वाला इलाका होता है वहाँ पे हमें क्या नहीं करना चाहिए, जो गाड़ी है वो तेज़ नहीं चलानी चाहिए। तो यहाँ पे स्पीड है वो क्रॉस नहीं करनी चाहिए, तो यहाँ पे आपको क्रॉस है वो भरना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए पार्ट थर्ड आपको दिया गया है। यहाँ पे read the passage carefully and answer the question is below, मतलब ये सेंटेंस आपको पढ़ने पड़ेंगे ये पूरा, और इसके आंसर आपसे पूछे जाएंगे जो देना है, जो कि आप इजीली इसमें देख के आराम से दे पाएंगे, ठीक है। How old was the roll top desk were the another find, इसमें से आपको ढूंढते हुए ये करना है तो आप इजीली आपको ये कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए सब लाइनें यहाँ पे लिखी गई है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अगला है what was the condition of the desk. तो यहाँ पे कंडीशन है वो आपको यहाँ पे रख देनी है, वो आप यहाँ पे पढ़ेंगे तो सब चीज़ें आपको मिल जाएगी, वैसे आपको छांट के यहाँ से लिखना होगा। अब देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट आपको दिया गया है write the opposite word from the passage. Opposite word आपको लिखना है। अपोजिट आप सभी जानते हैं क्या बोलते हैं अपन इसको, विलोम शब्द बोलते हैं भाई। क्या बोलते हैं, विलोम शब्द। अब देखिए यहाँ पे दिया गया है नियर, तो नियर का मतलब होता है पास, तो हमें दूर का लिखना है, तो दूर का अपन क्या लिख सकते हैं, फार, फार लिख देंगे। अब लेट का मतलब होता है देरी से, ठीक है, तो आप इसका भर लेंगे अर्ली, ठीक है, अर्ली का मतलब होता है जल्दी। आगे देखिए रीड द पैसेज केयरफुली, एक और पैसेज आपको दे दिया गया है, इसको भी आपको पढ़ना है और प्रश्नों के आंसर देना है, जो कि आप इजीली इसमें से पढ़ के आपको खुद से करना होगा। इससे क्या होगा कि आपकी एक्सरसाइज भी हो जाएगी, ठीक है।
इसमें कुछ वर्ड होंगे जो कि मैं बता रहा हूँ, जैसे कि ए वेरी हाई हील, जैसे कि अभी अभी हमने ऊपर एक वर्ड देखा था जो कि मिसिंग लेटर वाला था, वो भी माउंटेन का था, M O U N T A I N mountain, मतलब ए वेरी हाई हील मतलब बहुत ऊंचा जो पहाड़ होता है उसको अपन माउंटेन बोलते हैं। A person who watching a event, देखिए इवेंट जो देखता है उसको अपन क्या बोलते हैं, तो देखिए यहाँ पे ये दिया गया है स्पेक्टर, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेक्टर है वो आपको यहाँ पे भरना है, ठीक है। तो ये आपको मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक। अब देखिए यहाँ पे अगला जो दिया गया है when does great stone face appear to be live, ये इसी पैराग्राफ से आपको छांटते हुए लिखना होगा भाई। अब देखिए यहाँ पे एक और पैसेज आपको दे दिया गया है, तो दो तीन पैसेज आपको एग्जाम में मिलेंगे जो कि लगभग आपके तीन चार नंबर के रहेंगे, मतलब एक चार नंबर का रहे तो बारह नंबर तो आपके फोकट के हो जाएंगे कुल मिला के। क्यों? क्योंकि बस आपको तो इस जो पैसेज दिया जाएगा उसमें से टीपना है, बस आपको टीपना आना चाहिए भाई। अब इतना सा तो आपको थोड़ा सा करना ही पड़ेगा, मेहनत एक्सरसाइज करनी पड़ेगी जिससे आप इसको कर पाएंगे। अब यहाँ पे देखिए ये कल्पना चावला के बारे में है कुछ यहाँ पे देखिए, a person who travel in spacecraft, जो स्पेयर क्राफ्ट में जाता है उसको क्या बोलते हैं। यहाँ पे देखिए एक आपको दिया गया अपोजिट ओल्डेस्ट, ओल्डेस्ट का क्या हो जाएगा, न्यूवेस्ट हो जाएगा आपका, इसे बढ़ना है। अब यहाँ पे देखिए ये आपके रीअरेंज वाले आ गए, rearrange the following sentence in correct sentence. अब यहाँ पे ये अलग अलग दिए गए हैं, देखिए एक दो तीन चार पाँच। अब आपको इनको अरेंज करना होगा। अरेंज की अगर मैं बात करूँ तो देखिए सबसे पहले मेरा आ जाएगा once a wood cutter was cutting wood in a near near a river. तो पहले में आपको ये बढ़ना है, सबसे पहले नंबर पे आपको इसको रखना है, ठीक है। अब दूसरे नंबर पे आप किसको रखेंगे यहाँ पे, तो दूसरे नंबर पे आपका आ जाता है यहाँ पे फर्स्ट नंबर का, his axe fell into the river, यानी कि जब वो काट रहा था तो उसकी रिवर में नदी में जो कुल्हाड़ी है वो गिर जाती है। तो दूसरे नंबर में एक नंबर को आपको रखना है, मतलब पहले ये लिखेंगे फिर उसके बाद ये लिखेंगे। फिर थर्ड की मैं बात करूँ यहाँ पे तो आपको लिखना होगा यहाँ पे he wept the cried to help, तो वो क्या करता है, रोने लग जाता है। तो यहाँ पे थर्ड नंबर का ये आएगा। अब फोर्थ नंबर पे देखिए आप क्या भरेंगे यहाँ पे, ये भरेंगे the god of water appeared, जो पानी का देवता है वो निकल के बाहर आता है, तो ये आ गया। और लास्ट वाला पाँच यहाँ पे आपको बढ़ना है, he bought a golden axe, और उसको नई जो सोने की कुल्हाड़ी है वो प्राप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से आपको इसको अरेंज करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पार्ट फोर्थ है जिसमें कि आपको एक लेटर राइटिंग और एप्लीकेशन राइटिंग पूछे जाएंगे, जो कि दोनों में से आप कोई सा भी लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये दो दिए गए हैं, ठीक है। तो एप्लीकेशन राइटिंग आप यहाँ पे लिख लेना। यहाँ पे देखिए आपको ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट मतलब टीसी की एप्लीकेशन आपको याद करनी है, वो कर लेना मेरे भाइयों, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे एक लास्ट में आपको मिलता है राइट ए पैराग्राफ। पैराग्राफ का मतलब कोई निबंध आपको लिखना होगा, तो यहाँ पे सेलिब्रेट इंडेफिनिट डांस पे लिख सकते हैं, या फिर और भी कुछ पर्यावरण प्रदूषण पे आप लिख सकते हैं, आपका स्कूल पे लिख सकते हैं, आप टीचर पे लिख सकते हैं। तो ये आप चार पांच आपको याद करने हैं, इन्हीं में से आपका पेपर बनेगा। तो यहाँ पे कक्षा आठ के लिए इंग्लिश का जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पेपर था वो मैंने आपको डिस्क्राइब कर दिया है भाई, अच्छे से पढ़ लेना। और भी पेपर आपको मिलते रहेंगे, पेपर की पीडीएफ फाइल आपको WhatsApp से मिल जाएगी। धन्यवाद।